नमस्कार, मैं हूं आलोक पांडे और आप देख रहे हैं samachar plus. Budget पे सबसे बड़ी पंचायत आज हम यहां पर करने वाले हैं। हमारे साथ हर वर्ग के लोग हैं, यहाँ पे गृहिणी भी है, यहाँ पे पॉलिटिकल जो प्रवक्ता हैं वो भी हैं, यहाँ पे व्यापारी भी हैं, किसानों के भी नेता हैं और पत्रकार भी हैं और, और हमारे साथ अर्थशास्त्री भी हैं यहाँ पर। तो हम सबसे बात करेंगे कि आखिर इस Budget में मिला क्या, कितने जो वादे थे जो BJP ने इस चुनाव के बीच में, जबकि कई लोग यहाँ के मुख्यमंत्री ने भी चिट्ठी लिख के कहा कि Budget बाद में पेश किया जाए, उसके बाद भी Budget भी पेश हुआ और इस Budget पे पेश करने पे बाकी पार्टियों को खासी आपत्ति भी थी, उसके बाद भी Budget पेश हुआ। और सबसे बड़ी जो चीज है यूबीआई, यूनिवर्सल बेसिक इनकम, जिसको ठेंगा दिखाते हुए Budget पेश हुआ, जिससे पूरी जनता को एक बड़ी आशा थी कि हाँ यूबीआई अगर पास होगा तो मेरे खाते में कुछ ना कुछ आएगा। उसके बाद ये Budget आज के समय में पेश हुआ और ये Budget कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे पहले रामेश्वर पांडे जी के पास चलेंगे, उनसे बात करना चाहेंगे, वो इस Budget को किस नजरिए से देखते हैं। रामेश्वर जी।
देखिए, इस Budget को उम्मीदें बहुत थी। नोटबंदी के बाद लोग ये मान के चल रहे थे कि चूंकि मध्यम और जो छोटे उद्योग हैं वो तबाह हो चुके हैं, तो कुछ ऐसा करेंगे कि जिससे लघु उद्योगों को राहत मिले, जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर में जो जो मंदी आ गई है उसको लेके एक बेहतर रोड मैप बन, बनेगा। वो लोगों को उम्मीद नहीं पूरी हुई। लेकिन ये Budget कई मामलों में बहुत खास है। पहली बात यह कि जो हमेशा Budget में होता था कि गैर योजनागत व्यय के लिए अलग और योजनागत, तो उसको इस बार मिलाया गया है, पहली बात। दूसरी बात कि इस Budget को अगर हम देखें तो पारदर्शिता Budget में रहनी चाहिए और कार्यक्रमों में रहनी चाहिए, तो उसमें इन्होंने एक कदम आगे बढ़ाया है। लेकिन सारी की सारी घोषणाएं, मैं हमेशा पिछले Budget भी मैंने देखे, लगातार देख रहा हूं, हर बार होता है कि गांव की तरफ Budget है, कृषि के लिए Budget है, लेकिन कोई उसका रोड मैप नहीं है और नहीं मॉनिटरी सिस्टम है। जब ऐसे Budget पेश हो तो मेरा हमेशा ये आग्रह रहा है कि हर तीन महीने पर एक उसका जिस उसको अंग्रेजी में कहते हैं कि मॉनिटरिंग सिस्टम होनी चाहिए, ताकि हर तीन महीने में मॉनिटर हो कि Budget खर्च हुआ तो उसका वो जमीन पर क्या है। राहुल वो राजीव गांधी एक बार कह चुके हैं कि Budget का जितना पैसा जाता है दस फीसदी नीचे नहीं आ पाता। अभी आज कहा तालाब, इस देश में जितने गांव हैं अनुमान उसके हिसाब से तो Budget में हर गांव में तालाब होना चाहिए, लेकिन मैं जमीनी स्तर देखता हूं कि कोई तालाब नहीं है। और मैं पूछ के थक गया कि कोई बताओ मेरे जानने वाला कोई तालाब खुदा भी क्या। इसका मतलब कि तालाब कागज पर खुद रहे हैं, नहीं है। इसी तरह किसानों की आय की बात हुई, किसान तबाह हो गया, वो अपने टमाटर फेंक रहा है, आलू सड़ रहा है।
एक लाख करोड़ से ज्यादा की कृषि उत्पाद और तमाम उत्पाद बर्बाद होते हैं, कोई मैकेनिज्म नहीं बना है। लेकिन ये कह रहे हैं किसानों की आय दुगनी करेंगे।
किसानों की आय दुगनी करेंगे, कैसे करेंगे ये भी नहीं बताया।
ये ये नहीं बता रहे हैं किसानों की आय दुगनी करेंगे, कैसे करेंगे नहीं बता रहे। जो किसानों की आय थी इसके लिए था कि बाजार डेवलप करेंगे, किसानों की जो का जो प्रोडक्शन है, जो प्रोड्यूस है, वो उसके लिए मार्केट उपलब्ध कराएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। और Budget में पहली बात है कि पिछले Budget में जो जितना एलोकेशन हुआ था, ये कहते हैं गरीबी रेखा से लोगों को ऊपर लाए। पहली बात तो है गरीबी रेखा का ही निर्धारण होना था कि उसको गरीबी रेखा का उचित निर्धारण हो नहीं हो, और यूबीआई नहीं हुआ।
यूबीआई, यूबीआई भी तो नहीं हुआ,
पहली बात यूनिवर्सल, लोग इंतजार कर रहे थे कि यूनिवर्सल
तो एक बड़ा डेंट देगा BJP को,
नहीं BJP को देगा, ये ये बयानबाजी कर रहे हैं। दिक्कत दुर्भाग्यपूर्ण ये है कि हमारे यहाँ Budget अभी भी भूल भुलैया जैसा रहता है। वो विपक्ष के लिए कुछ और होता है, सत्ता पक्ष के लिए कुछ और होता है, अर्थशास्त्री बढ़ जाते हैं, अर्थशास्त्री अलग अलग नजरिए से व्याख्या करते हैं। लेकिन मैं आम आदमी की तरह देखता हूं तो कि आम आदमी को क्या मिला, तो आम आदमी ये देखता है कि उसकी आय में कितनी बढ़ोतरी हुई। आम आदमी देखता है कि उस पर जो दबाव पड़ रहा है, उस पर जो कर की मार पड़ रही है, वो कितना कम हुआ। मध्यम वर्ग के लिए इन्होंने इसी भाजपा का अपना दावा था और अपना वायदा था कि पांच लाख तक की आय को ये कर मुक्त करेंगे,
कर नहीं पाए। लेकिन और, और जो सबसे बड़ी चीज है कि जितना मुक्त किया है, सातवें वेतन जो आयोग आएगा उसके बाद वो लोग भी कर के श्रेणी में चले जाएंगे, उन पर दुगना भार पड़ेगा।
और अभी भी
और शास्त्री जी हमारे साथ हैं, आप बताइए कि आप किस नजरिए से देख रहे हैं Budget, लगातार आप चर्चा करते चले आ रहे हैं, पूरे Budget को देखते चले आ रहे हैं।
देखिए, खास तौर पर जब हम विषय इसमें यूपी का रख रहे हैं तो यूपी में एक बहुत बड़ा अहम हिस्सा है जिसको मैं यहाँ पे पुट अप करना चाहूंगा। एजुकेशन के मामले में यूपी इस वक्त बहुत पिछड़ा हुआ है और हम लिटरेसी की बात नहीं कर रहे हैं, लिटरेसी तो हम हर जगह ले आए हैं, लेकिन एजुकेशन से मेरा मतलब यह है कि क्या हमारे यहाँ रोजगार परक शिक्षा है। वो रोजगार परक शिक्षा होना और उसके बाद उसको रोजगार, रोजगार परक बना देना। 80 परसेंट, नब्बे परसेंट एजुके ग्रेजुएट्स जो हैं हमारे आज की डेट में अनएम्प्लॉयबल हैं। तो हमको वो एक ऐसा हिस्सा है बनाना है, वो वर्कफोर्स बनानी है जिससे कि हम ये कर सकें और एलोकेशंस उसके ऊपर होने चाहिए। जब ये 80 परसेंट जो हमारे यहाँ इस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट वाली बात या नॉन एजुकेशन नॉन एम्प्लॉयमेंट वाले जो ग्रेजुएट्स आ रहे हैं, उसके लिए भी किसी न किसी तरीके की स्कीम जरूर आनी चाहिए। मैंने इसको पिछले वर्ष भी कहा था कि हमको अपने Budget में इस चीज के एलोकेशन की एक बहुत स्ट्रांग रिक्वायरमेंट है। तो ये तो एक बेसिक जमीनी रिक्वायरमेंट है जो मैं एज टीचर और एज अर्थशास्त्री दोनों लाके पुटअप करना चाहूंगा।
इसके अलावा जब हम बात करते हैं कहीं के ऊपर टैक्सेशन बेनिफिट्स की, तो हमें देखना चाहिए कि क्या हमें सिर्फ टैक्सेशन बेनिफिट्स इस पे देने हैं या हमें टैक्स बेस भी बढ़ाना है। अगर हमारे रेवेन्यूज नहीं बढ़ पा रहे हैं तो फिर हम एज अर्थशास्त्री ये कहना चाहेंगे कि ओपनली हमको खुले खुल करके बात करनी चाहिए। आपको एग्रीकल्चर को अगर टैक्स नेट में लाना है तो आप एग्रीकल्चर को लाइए, आपको अगर बाकियों को टैक्स नेट में लाना है तो आप लाइए। आप सिर्फ तीन परसेंट लोगों को क्यों टैक्स नेट में रखे हुए हैं?
नहीं तो राजनीति भी तो खराब होती है।
वो देखिए, वो मैं मैं अर्थशास्त्री होते हुए राजनीति की बात इस वक्त नहीं कर रहा हूं। आप हमसे अर्थशास्त्री की तरह
चलिए राजनीतिज्ञों से बात करते हैं, राजनीति करने वालों से बात करते हैं। क्या लगता है आपको कि जो इन्होंने कहा कि सिर्फ तीन ही परसेंट लोग टैक्स क्यों भरे, बाकी लोग क्यों ना भरे?
भारतीय जनता पार्टी तो ये मानती है कि जितने भी ज्यादा से ज्यादा लोग टैक्स के दायरे में आएंगे उतनी ही आर्थिक शुचिता बढ़ेगी और जैसे जैसे आर्थिक शुचिता बढ़ेगी, जो काले धन की, काला धन जिसके बारे में इतनी बड़ी नोटबंदी का अभियान चला था और भ्रष्टाचार के खिलाफ मोदी जी हमारी सरकार ने जो है इतनी बड़ी पहल की है, उसके बाद इस तरीके की बात करना मुझे समझ में नहीं आता कि सभी को पता है कि जब जैसे जैसे हमारा टैक्स बढ़ता जाएगा, हम जैसे जैसे टैक्स के दायरे में आते जाएंगे, वैसे वैसे हमारा अर्थतंत्र साफ सुथरा होता जाएगा।
लेकिन सबसे बड़ी जो चीज है कि आपकी सरकार ने नोटबंदी की बात तो कही, आज खुद वित्त मंत्री जी ने मान लिया है कि नोटबंदी के बाद जो किसी को अगर फायदा हुआ तो सिर्फ बैंक को फायदा हुआ, ना सरकार को फायदा हुआ ना आम जनता को फायदा हुआ।
आ,
उन्होंने अपने भाषण में कहा,
उन्होंने अपने भाषण में शायद इसलिए कहा होगा, ये इस बात को इसलिए रेखांकित किया होगा क्योंकि बैंकों में जब पैसा आएगा तो वो समाज के हितों में, समाज के कार्यों के लिए लगाया जाएगा और जब कोई पैसा जो है सामाजिक कार्यों के, परियोजनाओं के, योजनाओं के लिए लगाया जाता है तो उससे आम आदमी के जीवन स्तर का ही विकास होता है। और जैसे जैसे हम अपने धन का को रोटेट करेंगे वैसे वैसे हमारे यहाँ के जो, जिनको हम कहते हैं कि गरीब हैं, दलित हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, इन सारे लोगों के जीवन स्तर में बड़ा परिवर्तन आएगा।
सरकार के पास मैडम मैम सरकार के पास वो धन नहीं गया, वो उनके पास ही आया, बैंक के पास आया। और इस चीज को माना भी वित्त मंत्री ने कि नोटबंदी का जो सबसे बड़ा जो किसी को अगर फायदा हुआ ना सरकार को हुआ, ये वर्ड बोला, ना जनता को हुआ, सिर्फ और सिर्फ बैंकों को हुआ। क्या कहना है आपका?
देखिए, ये जो Budget आज आया है, पहली चीज तो कर्मचारियों के हिसाब से देखा जाए तो जो स्लैब दिया गया इनकम टैक्स का वो टोटली गलत है। और यहाँ तक कि एटीसी इस बार जो है डेढ़ लाख रुपए वो एज it is रखा गया है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। कर्मकारों के लिए आप देखिए, अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए कुछ भी नहीं किया गया। मजदूर नोटबंदी के बाद पलायन कर गए थे, उनको पुनः उनको ऑर्गेनाइज करने के बारे में कुछ भी नहीं सोचा गया। किसानों के बारे में ये Budget पूरी तरह से फेल रहा है। अब बताइए, पांच हजार करोड़ रुपया केवल सिंचाई सेक्टर, लघु सिंचाई के लिए पांच हजार करोड़ रुपए का आवंटन किया गया, जहां साढ़े इक्कीस लाख हजार करोड़ रुपए का Budget है, वहां पर पांच हजार करोड़ रुपए सिंचाई के लिए करना और वहां पर केवल नौ हजार करोड़ रुपए किसानों के लिए उनको उसमें उसको सब्सिडी उनको बीमा के लिए रखना, कुल चौदह हजार करोड़ रुपए दोनों सेक्टरों में करना, जबकि एक सड़क के बनाने में बीस हजार करोड़ रुपए आज खर्च हो जा रहे हैं, हाईवे बन रही हैं, जो एक्सप्रेस वे बन रही हैं, वहां किसानों के लिए सिंचाई और उनके सब्सिडी उनमें केवल चौदह हजार करोड़ रुपए खर्च करना, और केवल लोन के लिए उन्होंने रखा दस लाख करोड़ रुपया, जो कि लोन बड़ी बुरी स्थिति में आदमी लेना चाहता है, कोई किसान लेना नहीं चाहता है, हर आदमी चाहता है हमको हमारी मार्केट मिले, हमको उत्पादन बढ़ाने की सुविधाएं मिले। और इस Budget में कहा गया इस बार मानसून अच्छा है, इसलिए फोर पॉइंट टू परसेंट जो है ग्रोथ होगी एग्रीकल्चर सेक्टर में। तो
चलिए किसानों किसानों की बात करते हैं, हरनाम से बात करेंगे, हरनाम किसानों के नेता हैं। क्या लगा Budget में किसानों के लिए क्या रहा?
देखिए, पहले तो जो <clears throat> लोकसभा के चुनाव हुए थे तो भाजपा ने और उनका जो वो आया था मैनिफेस्टो आया था, उसमें उन्होंने कहा था कि किसानों को हम 50 परसेंट लाभकारी मूल्य देंगे, ठीक है। तो उसमें इन्होंने एफिडेविट लगा दिया कि हम नहीं दे पाएंगे। तो हमें तो इस Budget में किसानों के लिए कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है कि किसानों का कुछ लाभ होगा। जैसे पूर्व में सत्तर सालों से देश में Budget आते रहे हैं, उसी तरीके से।
आप लोगों ने फसलें भी जलाई, फसलें बांट भी दिया, टमाटर बेचा, बांट दिया और आलू बांट दिया, उसके बाद भी नहीं सुनी गई।
देखिए, इस देश में जब तक किसानों के लिए कोई नीति नहीं बनेगी तब तक इस देश के किसान का कुछ भला नहीं होगा। नियत और नीति बननी चाहिए। नियत साफ नहीं है, इसलिए नीति बनाने में इन लोगों का दिमाग नहीं जाता है, राजनीतिक दलों का। और जब तक नीति नहीं बनेगी इस देश में किसान के लिए, देखो इस देश में एग्रीकल्चर विभाग है, लेकिन कृषि मंत्री को ये अधिकार नहीं है कि अगर देश के किसानों को अपने विवेक से चाहे कि किसानों की फसलें खराब हो गई हैं तो हम किस किसानों को दे दें, तो उसके अधिकार क्षेत्र में आता नहीं। वो प्रधानमंत्री से बात करेगा, वित्त मंत्री से बात करेगा। तो जिस देश में एग्रीकल्चर नीति ही नहीं है, जिस देश में कृषि मंत्री को कोई अधिकार नहीं है, तो उस देश में कैसे किसान का भला होगा?
लेकिन आज तो Budget में कहा गया कि हम किसानों की जो आय है उसको दुगना करेंगे।
अरे कुछ नहीं करेंगे तो पहले भी बहुत कुछ कह चुके हैं, कुछ दिखाई तो दे नहीं रहा। जब हमें जमीन पे कुछ दिखाई देगा, देखो हम बता दें, ये जो भी Budget आ रहे हैं और जो भी इन्होंने अभी चुनाव घोषणा पत्र इन लोगों ने अभी भाजपा ने किया है, ये सब दिखावटी है, कुछ नहीं कर पाएंगे। ये सारी ये इनके योजनाएं होती हैं पूंजीपतियों को, और इस देश में एक नीति चल रही किसान को कमजोर करने के लिए। भाजपा का तो एक एजेंडा चल रहा है पूरे देश में, उनका एक एजेंडा चल रहा है कि इस देश में एक बढ़ावा दे रहे हैं, इतना राष्ट्रवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। साथ भाजपा अगर इस देश में किसानों के लिए शायद इतना बढ़ावा देते तो इस देश के किसानों का कुछ भला हो जाता।
सबसे बड़ी जो चीज है किसानों के लिए, उन्होंने इसमें आज के Budget में कहा गया कि एक करोड़ घर बनाएंगे किसानों के लिए। हालांकि 36 लाख तैंतीस हजार घर बनाने की पिछले Budget में बात कही गई थी, सिर्फ छिहत्तर घर बन पाए हैं। जो पक्के घर है वो छिहत्तर घर बन पाए, ये भी एक बड़ी शर्मनाक बात है। उस टारगेट को अचीव नहीं कर पाए और बड़े टारगेट की तरफ गए। एक बार BJP प्रवक्ता के पास फिर से आएंगे, इस पे क्या कहना है?
आ, मैं एक बार फिर से आपका प्रश्न सुनना चाहूंगी।
किसानों के लिए पक्के घर एक करोड़ घर बनवाने की बात कही गई, तो पिछला टारगेट था छत्तीस हजार तैंतीस, छत्तीस लाख तैंतीस हजार घरों की बात कही गई थी, उस टारगेट को नहीं अचीव कर पाए, सेवेंटी सिक्स ही घर बन पाए हैं, एक करोड़ घर बनाने की बात कही गई।
हाँ, तो उसका लक्ष्य निर्धारित जो किया गया था उस कार्य को योजना, कार्य, वो कार्य प्रगति पर है, वो कार्य हो रहा है और ये नया आवंटन है, इसके लिए नई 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 प्रक्रिया शुरू होगी। इसको आप इस तरीके से नहीं देख सकते कि पुराना
जब छह महीने में छिहत्तर घर बने तो आप जोड़ लीजिए कि सरकार एक करोड़ घर कितने साल में बनाएगी, उतने दिन में आपकी सरकार रहेगी कि नहीं रहेगी?
नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है। ये आप जहां का भी आकलन लेकर के आ रहे हैं, शायद ये आप उत्तर प्रदेश के बारे में कह रहे होंगे और उत्तर प्रदेश के बारे में आपको भी मालूम है कि यहाँ पर सपा की सरकार थी और यहाँ पर कोई भी काम नहीं हो पा रहा था, ये आपको भी पता है। केंद्र सरकार की कितनी सारी नीतियां, केंद्र सरकार की कितनी सारी नीतियां थी।
ये केंद्र सरकार का आंकड़ा है, केंद्र सरकार का आंकड़ा है, केंद्र सरकार का आंकड़ा है। चलिए बात करेंगे जो और एक और जो सबसे बड़ी चीज है कि जो टैक्स के स्लैब्स आए हैं उसमें आपको क्या लगता है कितना ज्यादा बेनिफिट देने वाला है? क्योंकि जैसे सातवां वेतन आयोग लगेगा कई लोगों की जो सैलरीज है वो ज्यादा बढ़ जाएगी और उनको जो है उनका जो टैक्स का स्लैब होगा वो चेंज हो जाएगा, वो नुकसान में चले जाएंगे।
आ,
अब तक कम पैसा देते थे और एकदम से ज्यादा देने लगेंगे।
देखिए, मैं इस वाली टैक्स स्लैब को तो कुछ इस तरीके से समझता हूं, इसके अंदर अमीर फिर और ऊपर अमीर हो रहा है, जो गरीब है वो शायद उतना बेनिफिट नहीं उठा पा रहा है। वजह यह है कि हमारे यहाँ जो तीन लाख की सैलरी वाला पा रहा था उसको कोई ऐसा फायदा नहीं हुआ है, ढाई लाख वाले को थोड़ा सा फायदा हुआ है, तीन लाख वाले को थोड़ा सा फायदा हुआ है, चार लाख वाले को उससे थोड़ा सा ज्यादा फायदा हुआ है। लेकिन इसके बाद जो लोग ऑलरेडी दस लाख पा रहे थे, सात लाख, आठ लाख पा रहे थे, उन्हें साढ़े बारह हजार रुपए का टोटल क्लियर फायदा है। तो वो जो टैक्स स्लैब्स का और बेनिफिट्स हैं वो ठीक है, थोड़ा सा ट्रांसफर हो गया है, बट एक्सपेक्टेशंस पे वो चीज नहीं आती है। लोगों को एक्सपेक्टेड था कि कुछ और ज्यादा इससे मिलेगा।
पेंशनधारियों को भी नुकसान होगा पांच लाख के ऊपर जो, क्योंकि पांच लाख के आसपास आ रहे हैं उनको भी तो नुकसान हो जाएगा।
देखिए, वो वाले भी पेंशन धारियों के ऊपर भी थोड़ा सा इंपैक्ट होगा, मेरे को उसको असेस करना पड़ेगा।
तो ये तो गलत बात है, BJP की जो ये जो आया Budget आया है उस हिसाब से तो गलत है।
जी
पेंशन जिस आदमी को मिल रहा है उसको भी टैक्स देना पड़ जाएगा और बड़ा टैक्स देना पड़ेगा।
नहीं, टैक्स स्लैब्स में तो वो जो पांच लाख तक की स्लैब है उसके अंदर उन्होंने दस से पांच कर दिया है, उसके ऊपर पांच के ऊपर तो ऑलरेडी जो है वो बीस परसेंट चल रहा था, वो वाली स्लैब चेंज नहीं करी गई है।
उसके ऊपर, उसके, उसके ऊपर भी तो चाह रहे हैं।
तो वो वाली स्लैब अगर नहीं चेंज की गई तो उसमें कुछ फायदा ही होगा। उसके अंदर अभी एक क्लैरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, जो हमारा टीडीएस एफडीज के ऊपर होता है, क्या वो भी अब पांच हो जाएगा? क्योंकि पांच परसेंट ही ऐसा जो है वो टीडीएस है, जो मिनिमम स्लैब होती है वो होना चाहिए। मुझे लगता है शायद अब पांच परसेंट ही टीडीएस बैंक्स में कटेगा, तो वो ऑटोमेटिकली एक क्लैरिफिकेशन चाहिए, या शायद वो पांच परसेंट ही वो मान लिया गया हो।
गृहिणियों के लिए कितना अच्छा आपको लगता है Budget, उसमें थोड़ा सा लग रहा है कि कुछ है।
मेरे को तो ये कहना चाहिए, ऐसे में किसी गृहिणी से पूछिए ज्यादा अच्छा रहेगा, वो ऐसा कैसा समझती हैं। और बाकी जहां के ऊपर हम बात करें इस चीज की कि कुछ ज्यादा उत्पाद जब तक हमारे यहाँ नहीं होंगे इकोनॉमी में तब तक हमारा काम चलेगा नहीं। अर्थशास्त्री की तरह से मैं यही कहूंगा, वो उत्पादन जब तक हम नहीं बढ़ाएंगे, हम जब तक इंपोर्ट करते रहेंगे चीजों को, हम स्ट्रांग नहीं हो पाएंगे। आने वाले समय में बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट ये है कि हम अपने आप पर, अपने पैरों पे खड़े हो सकें, बाहर से सामान मंगा करके सिर्फ उसको असेंबल ना करवाएं। रही बात गृहिणियों की, गृहिणियों के लिए सबसे बड़ा जो एक इशू रहता है वो रहता है कि उनके घर का खर्चा। तो पिछले वर्ष तो हमारे यहाँ इन्फ्लेशन अच्छा खासा था, डिमोनेटाइजेशन की वजह से मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि इन्फ्लेशन कम होगा, लेकिन इन्फ्लेशन के साथ साथ एक बात और है, क्योंकि डिमोनेटाइजेशन हुआ तो ये भी सत्य है कि लोगों के पास स्पेंडिंग पावर भी कम है, इस वजह से भी इन्फ्लेशन कम होगा। तो गृहिणियों के पास खर्च का पैसा वो भी कम है। तो ये वो शायद एक हर घर का एक अलग अलग असेसमेंट होगा। जिनको नौकरी से पैसा मिल रहा है, निरंतर पैसा मिल रहा है, उनके लिए तो ठीक है, लेकिन वो लोग जिनके पास नौकरियों से पैसा कम हो गया है डिमोनेटाइजेशन की वजह से, या उनकी नौकरी चली गई, उनके लिए मुश्किल है।
चलिए इस चीज को हम एक महिला से पूछेंगे, चेतना एक सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं और इनसे बात करेंगे। क्या लगता है आपको Budget में आपके लिए कुछ है?
कुछ भी नहीं है। अगर एक गृहिणी के नतीजे से देखूं तो सरकार ने घर देने के दावे किए हैं और बहुत बड़े बड़े दावे हैं जो शायद कागजों पर ही होते हैं, कभी हम लोग तक नहीं पहुंचते हैं। सरकार ने एक बहुत चीज जो महंगी करी है वो इलेक्ट्रॉनिक सामान है, जो शायद हम गृहिणियों के लिए बहुत जरूरी होता है। मिक्सर से लेकर फ्रिज तक हमें खरीदना पड़ता है, और अगर वही इलेक्ट्रिसिटी सब महंगी हो जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक्स महंगे हो जाएंगे, तो फिर हमारे लिए तो सब बुरा ही है। अगर कागजों पे Budget रहता है और वो आता हमारे पास जिस तरीके से है, जिस तरीके से सर्विस टैक्स और जितने भी आप सर्विस चार्जेस लगा देते हैं, ई टिकटिंग में आपने सर्विस टैक्स छोड़ दिया और बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स में महंगा कर दिया, तो गृहिणियों के लिए तो कुछ भी नहीं है। सुबह से Budget देख रहे हैं और Budget में कुछ भी नहीं है हमारे लिए।
और किसानों को भी नहीं मिल रहा है।
किसानों को मिल रहा है नहीं, उनको भी तीस से चालीस किया है, जब आ जाए उनके पास तो देखिएगा।
तो चलिए एक और जो सबसे बड़ी चीज आज के पूरे Budget में थी वो है जो छोटे कारोबारी हैं उनको उनको उन, उनकी एक उम्मीदें थी वो भी टूटी, क्योंकि जो Budget है उसमें सबसे बड़ी जो चीज बताई गई है कि 50 करोड़ से ऊपर वाले जो कारोबारी उनको तो प्रॉफिट दे दिया गया, उनको तो छूट दे दी गई, बाकी किसी को, हमारे साथ कुछ कारोबारी लोग हैं, इनसे बात करना चाहिए। आपको क्या लगता है Budget किस नजरिए से देख रहे हैं आप?
जी जी मैं तो राष्ट्रीय लोकदल से हूँ।
अच्छा सॉरी, आप राष्ट्रीय लोकदल से, कारोबारी से बात करनी है, ये व्यापारी हैं, व्यापारी नेता है।
देखिए, 8 नवंबर को जब नोटबंदी हुआ था उस समय व्यापार हमारा उत्तर संपूर्ण Bharat की बात कर रहा हूं मैं, हमारे व्यापारियों का व्यापार 60 परसेंट पूरी तरीके से प्रभावित हो गया था और वो व्यापार केवल 40 परसेंट बचा हुआ था।
और मोदी जी कैशलेस की बात कर रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी की बात कर रहे हैं। अगर हमारा व्यापारी दिल्ली जा रहा है, पांच लाख रुपए का माल लेके जा रहा है, अगर वो पांच लाख नगद घर से लेके निकलता है, पुलिस उसको ऑन द स्पॉट अरेस्ट कर लेती है, पैसे को सीज कर देती है और चेक लेके अगर वो दिल्ली जाता है तो वहां की पार्टी पेमेंट चेक से ले नहीं रहे हैं, कह रहे हैं कि मेरे पास अवेलेबल जो सौ दो सौ चेक पहले से डिसऑनर पड़े हुए हैं, मैं चेक से पेमेंट तो बिल्कुल नहीं लूंगा। तो मुझे ये ट्रांसपेरेंसी
नहीं, ये तो डिजिटल, डिजिटल ट्रांजेक्शन आप लोग यूज कर सकते हो, उस पर तो उन्होंने काफी छूट दी है। इस, इस Budget में ये उन्होंने तो तीन लाख वाला जो रखा है उसको तो सिर्फ इसलिए रखा है कि ट्रांसपेरेंसी रहे, ज्यादा कैश भ्रष्टाचार रोकने के लिए उन्होंने इस चीज को रखा है, लेकिन डिजिटल ट्रांजेक्शन पे तो उन्होंने रोक नहीं लगाई है।
नहीं, जब चौबीस हजार से ऊपर का पेमेंट बैंक नहीं विड्रा कर रहा है, एक हफ्ते का पेमेंट वो चौबीस हजार रुपए दे रहे हैं, तो इसमें व्यापार को बढ़ावा कैसे मिलेगा? नौ करोड़ नौ करोड़ सत्तर लाख व्यापारी हमारे उत्तर प्रदेश में जो मध्यम वर्ग में आते हैं, ये व्यापारी किस तरीके से चालीस परसेंट तो पहले से व्यापार, साठ परसेंट पहले से व्यापार प्रभावित हो गया है, केवल चालीस परसेंट व्यापार बचा हुआ है। जब पर्याप्त फंड बैंक नहीं अवेलेबल कराएगा, नहीं दे पाएगा, तो इससे व्यापार प्रभावित नहीं होगा। अभी जीएसटी आएगा, जीएसटी पे साढ़े चार परसेंट ये और लगा रहे हैं, पंद्रह परसेंट के बजाय साढ़े उन्नीस परसेंट पे जीएसटी आ जाएगा इनका, तो इस पे व्यापार तो और पूरी तरीके से प्रभावित हो जाएगा। हमारा व्यापारी तो बिल्कुल टूट जाएगा, व्यापार तो वैसे भी नहीं रह गया अब।
चलिए, अच्छा, राष्ट्रीय लोकदल के जो प्रवक्ता हैं, इनसे बात करना चाहेंगे। आपका क्या मानना, किस तरीके से आप लेते हैं, खासतौर से जो आपकी पार्टी पश्चिम में काफी ताकतवर पार्टी और किसान पश्चिम का वहां का एक बड़े नेता नेता के रूप में जाता है।
देखिए, भारतीय ये जो Budget है हमारा, इसमें किसानों के लिए तो कुछ भी नहीं है, कहीं दूर दूर तक किसानों के लिए इन्होंने नहीं दिया है। और जब 2014 में मोदी जी जब देश के प्रधानमंत्री बनने के लिए प्रचार कर रहे थे, उस वक्त इन्होंने ये कहा था कि किसानों का पैसा अगर एक रुपया लागत आती है तो एक रुपया साठ पैसा उसको दाम मिलना चाहिए। आज एक रुपया साठ पैसा दाम तो छोड़ दीजिए आप, आप ये कह रहे हैं कि तीन साल इनकी सरकार को चले गए, पांच साल में ये कह रहे हैं कि हम किसानों की आय हम दो गुना करेंगे। अब पांच साल की ये बात कर रहे हैं कि हम दो गुना करेंगे, कहाँ से ये करेंगे? ये तो वही बात हो गई कि मेरे महबूब ने वादा किया था पांचवें दिन का, किसी से सुन लिया होगा ये दुनिया चार दिन की है। 2019 में ये रहेंगे ही नहीं तो किसानों को क्या देंगे? ये तो पूरी तरीके से झुंझुना दे रहे हैं ये।
चलिए, पूरी तरीके से झुंझुना देंगे। अभी अभी हम लोग ब्रेक पे जाएंगे, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले जो BJP की प्रवक्ता हमारे साथ बैठी, इनसे पूछेंगे कि Budget में इनके हिसाब से अच्छी चीजें क्या है, क्योंकि बुरी चीजें हमने गिना दी, अच्छी चीजें आप बता दीजिए। ब्रेक पे आने के बाद उस पर चर्चा करेंगे।
Budget में जो सबसे खूबसूरत चीज है वो है आर्थिक शुचिता की तरफ राजनीतिक दलों का को घेर करके लाना और उन पर अंकुश लगाना।
मैडम, वो तो वो तो दो हजार की जगह उन्नीस सौ निन्यानवे ले लेंगे।
जी नहीं, जो 2000 है वहां तक तो टैक्स की छूट है, उसके बाद आपको ऊपर जितना भी करना है वो या तो आप कैश के वो चेक के माध्यम से करेंगे या डिजिटल ट्रांजैक्शन के माध्यम से करेंगे। इस तरीके से उसमें शुचिता का प्रावधान किया गया है या बॉन्ड के माध्यम से करेंगे। नंबर एक। नंबर दो, जो दूसरी बात कही जा रही है उसमें मनरेगा में एक बड़ी वृद्धि की गई है, जिसके माध्यम से वो एक नए तरीके से मजदूरों को और किसानों को एक नए तरीके से उससे जोड़ करके लोगों के जी हाँ, जी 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 उसके लिए वो कर रहे हैं।
जल्दी जल्दी बता दीजिए, बाकी ब्रेक के बाद आके बताएँगे। और बताइए आप।
और इसमें 10 लाख तालाबों को मार्च तक खोदे जाने के का प्रावधान है। और इसके अतिरिक्त जो सबसे बड़ा एक फैक्टर है वो ये कि आ, सरकार ने 1.331 लाख करोड़ रुपए का एक रेलवे के माध्यम से Budget का प्रावधान किया है। दिव्यांगों के लिए उन्होंने एक बड़ा प्रावधान किया है कि रेलवे स्टेशन हमारे इतने आधुनिक होंगे, 5000 रेलवे स्टेशन हम इतने आधुनिक करेंगे कि उन दिव्यांगों को वहां पर जाने में किसी भी प्रकार से कोई असुविधा ना हो। इसी तरीके से महिलाओं के लिए भी उन्होंने जो आंगनवाड़ी है उन महिलाओं के लिए प्रावधान करा है।
चलिए सारी चीजों पे बात करें, कई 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 चीजें इस पे बात करेंगे। जो प्रधानमंत्री लगातार विदेश यात्राओं पे रहते हैं और वहीं की सारी जो चीजें हैं वो घूम कर आए और उन सब चीजों को रेलवे स्टेशन से लेकर हर जगह पे वो सारी प्रणाली लागू करना चाहते हैं। चर्चा जो है वो जारी है। चर्चा पे जाने से पहले भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने कहा कि हमारे Budget में किसानों के लिए काफी चीजें हैं और रेलवे स्टेशन के लिए कई चीजें। हालाँकि जो रेल Budget था वो चंद मिनटों में समेट गया, कोई नई ट्रेन नहीं, कोई नया प्रोजेक्ट की घोषणा नहीं हुई। एक बार रामेश्वर पांडे जी के पास चलेंगे, लेकिन उससे पहले हम कांग्रेस के प्रवक्ता से भी एक भी सवाल नहीं हुआ है, उनसे पूछते हैं कि वो किस तरीके से Budget को देख रहे हैं।
देखिए, असमंजसपूर्ण ये Budget है जिसमें किसानों को पूरी तरह दरकिनार कर दिया गया है। अच्छा होता कि जब डिमोनेटाइजेशन के बाद जब बैंक भरे हुए थे तो किसानों का कर्जा माफ करना चाहिए था और मनरेगा की स्कीम में मजदूरी डबल करनी चाहिए थी और काम के दिनों को भी बढ़ाना चाहिए था। कांग्रेस की सरकार इसको करने के लिए कटिबद्ध थी, पर इसके बाद हमारी सरकार चली गई और मोदी जी ने बड़े-बड़े वादे किए थे, पैसे लाना और जो 15 लाख देना तो दूर, किसानों की मनरेगा के नाम पर इन्होंने कहा था ये सरकार के लिए, कांग्रेस के लिए ये ताबूत की कील साबित होगी, पर इस परियोजना को उन्होंने पूरी तरीके से केवल जुमले की तरीके से इस्तेमाल किया है, क्योंकि मनरेगा से हिंदुस्तान का किसान गरीब मजदूर जुड़ा हुआ है। रहा सवाल Railway Budget का, Railway Budget में तो कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा है कि इस Budget को तो केवल एक औपचारिकता की तरह पुराने ड्राफ्ट को ही दोबारा उन्होंने केवल पढ़ दिया है। उसमें जो टिकट की कटौती के लिए ऑनलाइन टिकट कटौती होता है, जो इतना भारी नुकसान होता है वो किस, वो आम आदमी के लिए बहुत बड़ा नुकसान।
रेल Budget में कम से कम Rail Budget में तो सबसे बड़ी चीज थी यही कर देते कि लगातार जो रेल के एक्सीडेंट हो रहे हैं, पुरानी रेल लाइनें खराब हो चुकी, दुरुस्त नहीं कर पा रहे हैं, उनके मेंटेनेंस पे भी अगर ठीक से ध्यान दे देते तो कई यात्रियों की आने वाले समय में जान बच जाती है, ये भी तो हो सकता था।
देखिए, जो नोटबंदी के बाद आर्थिक कर्फ्यू का जो माहौल है देश में, जिस तरीके से मोदी जी की आर्थिक अर्थव्यवस्था चरमराई हुई है, उसको संभाल पाने में मोदी जी असफल हैं। उन्होंने रेल Budget के साथ साथ इसको, इसको आम Budget के साथ में किया, जिसमें सही और घाटे और नफा नुकसान के बारे में ज्यादा आकलन न कर सके ये हिंदुस्तान। पर अर्थशास्त्री इसको समझ रहे हैं। हिंदुस्तान में जिस तरीके से रेल की जो दुर्व्यवस्था है, ये ढाई साल से पहले कभी किसी ने देखी सुनी नहीं। हमने 10 साल में एक रुपया भी किराया नहीं बढ़ाया और लगातार किराया बढ़ाने के बाद असुविधाओं से हमारा हिंदुस्तान का आम जनमानस परेशान है।
पांडे जी, सबसे बड़ी चीज हम आपसे जानना चाहेंगे, इतनी जल्दी क्यों Budget लाने की, इतनी जल्दी क्यों? और Budget में कहीं ना कहीं ये लगता नहीं है कि जो विदेशों में जो चीजें प्रचलित हैं उसको Bharat में जल्दी ले आना, कंपैरिजन उसके कि जो पुराने सिस्टम्स खराब हैं उसको सुधारना।
देखिए मैं
पैंतीस सौ से ज्यादा रेल लाइंस के बिछाने की बात की गई, लेकिन पुराने की मरम्मत की बात नहीं की जा रही है। सिस्टम को ठीक नहीं करना, नया सिस्टम डेवलप कर देना और उसको पूरा भी नहीं कर पाना, मतलब आधी चीजें इधर, पूरी एक खिचड़ी पका देना पूरे Budget में।
देखिए देखिए जब जो बात हो रही है, पूरी बात में एक सिस्टम के फेलियर की बात हो रही है। हिंदुस्तान में दो दशकों से ये बात चल रही है कि हम अपने यहाँ Budget के सिस्टम को ठीक करें। ये मैं विपक्षी भाषा नहीं बोल सकता कि जल्दी है या ये तय हुआ था पहले Budget शाम को पेश हुआ करता था, सारे अखबार वाले चिंतित रहते थे और रात में होता था, तो उसकी एक वजह थी कि साहब ये लीक हो जाएगा। दिन में Budget पेश होने लगे। फिर हुआ कि Railway Budget की उपयोगिता क्या है अलग से, ये ये सरकार न करती तो कांग्रेस करती। अलग अलग रेल Budget और केंद्र वो आम Budget को एक साथ मिलाने का कोई तुक नहीं था, अलग अलग करने का तुक नहीं था, तो मिला दिया गया, ये कांग्रेस सरकार भी करती। इसी तरह Budget का एक समय निर्धारित हुआ कि दिन में होगा और Budget को हम एक निश्चित समय पर करेंगे। अब ये संजोग है कि चुनाव आ गए, ये संजोग है चुनाव आ गए, तो इससे अगर Budget जल्दी हो गई या कम हो गया नहीं। हाँ,
प्रिपरेशन का समय तो नहीं मिला ना, लेकिन
प्रिपरेशन का समय किस चीज के लिए? प्रिपरेशन के लिए Budget
Budget को और अच्छे से कर सकते थे, लेकिन जल्दी करना था, चुनाव के बीच में नहीं कर सकता।
Budget किसी जी नहीं, कुछ चुनाव के बीच में नहीं, Budget का एक मानक तय है, Budget जिस तिथि में पेश होना चाहिए वो हुआ। और इसीलिए आज एक बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई, कांग्रेस के एक बहुत ही जिम्मेदार साथी का देहांत हो गया, लेकिन लोकसभा अध्यक्ष ने कल उसका शोक होगा, लेकिन हुआ कि Budget एक तय समय पर होना है तो Budget पेश किया गया। Budget एक किसी देश के लिए Budget की समय, Budget का समय वो ना आगे बढ़ाया जा सकता ना पीछे, अगर कोई आपातकालीन स्थिति न हो जाए तो। पहली बात। दूसरी बात कि यह एक बहुत बेहतर कदम है कि रेल Budget और आम Budget को एक साथ कर दिया गया। लेकिन मैं हमेशा ये कहता हूं, इस अवसर पर थोड़ा वक्त जरूर दीजिएगा, क्योंकि बात अधूरी रही तो स्पष्ट नहीं होगी। अपने यहाँ Budget में इतने फॉल्ट है कि बहुत सारे घपले आप पकड़ ही नहीं सकते, अर्थशास्त्री कंफ्यूज रहते हैं।
मेरा ये कहना है और आपके मंच के माध्यम से कहना चाहता हूं कि हर तीसरे महीने पर, और इसके लिए एक प्रावधान था, एक बार कोशिश की गई थी कि हर तीन महीने पर ये दिया जाए कि साहब हमने इतना Budget, उसका श्वेत पत्र न जारी करे, हर तीन महीने पर उसका रिपोर्ट कार्ड बनना चाहिए कि हमने इतना Budget दिया और इतना काम हुआ। ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आप देखें तो पिछले तीन सालों के Budget में तो सब हरा भरा है, लेकिन रेल संरक्षा और सुरक्षा पर जितना पैसा खर्च हुआ पता नहीं कि कहाँ खर्च हुआ। जो सबसे जरूरी चीज था कि Budget के रेल संरक्षा और सुरक्षा पर इस बार ज्यादा पर इतने इतने ज्यादा दुर्घटनाएं हुई हैं इस प्रभु के समय में कि ये अपशकुन जैसे हो गए हैं। लेकिन अब बार बार हो रहा है, हे प्रभु आपकी रेल, हे प्रभु आपकी इतनी ज्यादा रेल दुर्घटना। रेलवे सुरक्षा और संरक्षा पर बिल्कुल नीतीश कुमार का भी Budget में देख रहा हूं, इसके पहले का भी देख रहा हूं, कांग्रेस की सभी सरकारों का, सबने रेल सुरक्षा, लेकिन वो पैसा कहाँ खर्च हुआ दिखाई नहीं पड़ा। आज हिंदुस्तान की सभी रेल पटरियां बुलेट ट्रेन लायक तो कोई पटरी नहीं है जिसका हम कल्पना करते हैं, तेज ट्रेन चलाने लायक कोई पटरी नहीं है। इन पटरियों को बदलना था। आज तक सभी रेल मंत्रियों ने कहा कि रेलवे सुरक्षा संरक्षा, ये जो अन अनमैन्ड अभी भी जो क्रॉसिंग है उस पर वो कंप्यूटराइज नहीं हुई।
उसकी तो बात कही गई है कि
नहीं, वो पिछले साल भी कही गई थी, इसके पहले वही तो मैं कह रहा हूं कि आप अपना रिपोर्ट कार्ड तो दीजिए, हे प्रभु आप अपना रिपोर्ट कार्ड दीजिए। ऐसा कुछ नहीं किया गया, गोल मोल बता दिया गया। दूसरे, इन्होंने कह दिया किसानों की आय हम दुगनी करेंगे, पिछले साल भी कहा था, कहां से करेंगे नहीं बताया, पिछले साल भी नहीं बताया, कितना पैसा खर्च करेंगे उसके लिए नहीं बताया।
कहां से करेंगे नहीं बताया, कब करेंगे ये भी नहीं बताया।
किसानों का उत्पाद इस देश में किस, आम लोग किसानों को गाली देते हैं और बड़ा खुश होते हैं, चवन्नी में एक किलो टमाटर मिल जाए तो किसानों से पूछिए कि उन पर कितना बोझ है, आत्महत्या हो रही है। आप कर्ज की, आप किसानों को कर्ज देना चाहते हैं, आप उन्हें आत्मनिर्भर नहीं बनाना चाहते, आ, आ, आप, आप कर्ज बढ़ा रहे हैं कि हम ज्यादा कर्ज दे देंगे और फिर आप किसानों से वसूलते हैं। अरबों अरबों रुपया लेके लोग भाग जा रहे हैं, लोग डुबा ले रहे हैं। आपको पता है कि इस देश का तीन Budget पेश हो जाए उतना पैसा अकेले इस देश के चार पांच दस घरानों ने दबा रखा है, लेकिन आपको उधर नहीं ध्यान देंगे। किसानों को आपने कह दिया कि दुगना करेंगे, न उनका, उनका जिन्स, उनका प्रोडक्ट बाजार तक जा सकता है, न बाजार आपने बढ़ाया, न बाजार के लिए कोई सुविधा दी, और किसानों के आय दुगने करने के आपने जो बात कही थी उसका कुछ तो दिखाई पड़ना चाहिए था। गन्ना किसान रो रहे हैं, आलू किसान रो रहे हैं, तो यह एक जुमला है। हम किसानों के
रियल एस्टेट, रियल एस्टेट भी बहुत टूट चुका है,
रियल एस्टेट टूट चुका है। और इस नए प्रावधान में आपने मतलब मोदी सरकार बहुत जल्दी में बहुत सारी चीजें करना चाहती है, दावे करना चाहती है, हो सकता है नीयत ठीक हो। जैसे इस Budget में दो तीन बातें मुझे बहुत अच्छी लगी कि पारदर्शिता की तरफ डिजिटलाइजेशन और पारदर्शिता की तरफ बढ़ा। और एक खास बात है जिस जरूर रेखांकित होना चाहिए कि काला धन, राजनीतिक चंदा काला धन का सबसे बड़ा स्रोत है। एक पहल की है लेकिन उसमें भी गोलमोल है। एक पार्टी 2000 से कम का कई ट्रक का रसीद छपवा के और भेज देगी, इस पर भी रोक लेनी चाहिए। लेकिन एक अच्छी बात है, एक पहल हुई है कि राजनीतिक।
चलिए, एक पहल हुई है रियल एस्टेट, एक हमारे साथ रियल एस्टेट के कारोबारी यहाँ पे जुड़ गए, उनसे भी बात करेंगे। क्या लगता है अंशु आपको, रियल एस्टेट के आप लगातार काम करते चले आ रहे हैं, इस Budget में आपको क्या दिखा? रियल एस्टेट के लिए कुछ दिखा? लगातार लोगों की एक, एक लोग एक आशा जता रहे थे कि भाई Budget आएगा, जो रियल एस्टेट पूरी तरीके से डूब गया नोटबंदी के बाद, या जो लोग घर खरीदना चाहते हैं उनको लगा कि हो सकता है कि रेट्स कम होंगे, ब्याज कम होंगे और हम अपना मकान खरीद सकते हैं, कुछ ऐसी आशा लगी आपको इस Budget में?
देखिए, ये Budget बेसिकली मैं थोड़ा सा टाइम लूंगा। Budget ये रियल एस्टेट की तो बात एक पर्टिकुलर एक फैक्टर है जिसकी हम बात कर रहे हैं। ओवरऑल जो Budget है बेसिकली ये प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे नहीं है। मोदी जी वही बात करते हैं कि हम सिंगल लेन सड़क पे फाइटर प्लेन उतार देंगे। आप डिजिटल india की बात कर रहे हैं, आज भी चले जाइए बैंकों में, अगर आप यहीं लखनऊ से आप 20 किलोमीटर दूर चले आइए और आप एनईएफटी के लिए चेक दे के आएंगे तो दो दिन उसके यहाँ नेटवर्क नहीं आता है। आप रियल एस्टेट का एक एक कारोबारी जाके पता कर लीजिए, किसी ने मोटरसाइकिल की दुकान खोल ली है, किसी ने परचून की दुकान खोल ली है, जो रियल एस्टेट के ब्रोकर थे वो खत्म हो गए। और प्रॉपर्टी नोएडा से लेकर लखनऊ तक आप कहीं भी चेक कर लीजिए, बन के खड़ी कोई खरीदने वाला नहीं है। आप इस पर ध्यान क्यों नहीं देते हैं? अगर वो पैसा लगा है तो कहां से लगा है, उसकी रिकवरी कैसे होगी, या जो लोग उस कारोबार में क्या होगा उस पर क्या दिया इन्होंने, कुछ नहीं दिया। तो इनकी चीजें इम्प्रैक्टिकल ज्यादा है, वो कुछ ऐसी है कि ये किसी दूसरी दुनिया में रहते हैं। जो अभी आप पांडे जी से बात कर रहे थे, हर देश का एक इकोनॉमिकल मॉडल है। अगर जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हमारे यहाँ का देता, जो नेता है वो धोती कुर्ता और कुर्ता पजामा पहन के जाता है विधानसभा में, आप उसको कहिए कि आप सूट टाई लगा के जाइए तो नहीं जा सकता। तो मोदी जी यहाँ के नेता को सूट टाई लगा के भेजते हैं। जैसे उन्होंने नोटबंदी का एक तुगलकी फरमान चला दिया, आदमी लाइन में लग के परेशान हो गया। वैसे इन्होंने बुलेट ट्रेन चला दी। इसके पहले अभी इन्होंने कुछ दिन पहले ये बनाए थे, क्या नाम, मेट्रो सिटीज नब्बे घोषित की थी। अभी इन्होंने कुछ और रकम दुगनी कर दी। कब होगी, कहाँ होगी, इसका सिद्धांत नहीं है। आप सुनते रहिए, खुश होते रहिए, वो इसके लिए है सब।
चलिए बताइए, रियल एस्टेट कारोबारी ने कहा परचून की दुकान खोल रहे हैं, मोटरसाइकिल की दुकान खोल रहे हैं, इस पे चले गए हैं, रियल एस्टेट का ब्रोकर्स मर चुका है, बिल्डिंग्स खड़ी हैं, खरीदने वाले नहीं है, लोगों के पास घर नहीं है और बिल्डिंग सामने खड़ी हुई है, खाना सामने खा नहीं सकते हैं।
देखिए, ये सब तब होता है जब कालाबाजारी को बहुत ज्यादा प्रमोशन मिल चुका था। अब धीरे धीरे ये सारी चीजें खत्म हो रही हैं और जब कोई चीजें, कोई नया सिस्टम डेवलप होता है तो उसमें थोड़ा सा वक्त लगता है। और चूंकि आम जनता ने पूरी तौर से नोटबंदी के दौरान भी माननीय मोदी जी के प्रति अपने अपना विश्वास दर्ज किया था, तो मुझे इतना तो विश्वास है कि वो उसका विश्वास टूटेगा नहीं और उस विश्वास की पूर्ति अवश्य होगी, क्योंकि अब जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की ये सरकार काम करने में लगी हुई है, उसमें उनका मुख्य लक्ष्य किसान और गरीब है। अंत्योदय हमारा लक्ष्य होने के कारण से हम लोग लगातार इस, इस उसमें लगे हुए हैं कि किस प्रकार से गरीबों का उत्थान हो, किस प्रकार से उनके जीवन स्तर में सुधार आए। तो इसके लिए थोड़ा सा वक्त देना पड़ेगा, सरकार के प्रति जो विश्वास बना हुआ है उसे बनाए रखना पड़ेगा और इसमें मीडिया के प्रतिनिधियों को भी अपना सहयोग देना पड़ेगा, क्योंकि बहुत तेजी से प्रतिक्रियावादी होने से कोई चीज हासिल नहीं होती। हमें बहुत आराम से चीजों को देखना होगा, क्योंकि इतने बड़े बड़े और हार्ड डिसीजन लिए गए हैं। हम स्वयं एक राजनीतिक पार्टी हैं, उसके बावजूद हमारी सरकार इस तरीके के बड़े डिसीजन ले रही है, अपने आप को भी तो हम संकट में डाल रहे हैं।
चलिए, इनका कहना सही, इनका इनका
बात मैं करूंगा कि पांच साल की सरकार होती तो हम छह साल तो इंतजार नहीं कर सकते उसके लिए। काम तो पांच साल में करना और तीन साल बीत चुका है। तीन साल में आपका एग्जीक्यूशन क्या है, आप इस पर बता सकते हैं क्या किया आपने एग्जीक्यूट?
चलिए, सब चीजों पे बात करेंगे, सारी चीजों पे बात करेंगे, एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आएंगे और सारी चीजों पे बात करेंगे। जो मुद्दे हैं वो अब खुल के सामने आ रहे हैं। और आखिरी का जो हमारा जो सेगमेंट होगा, तो एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के पास चलेंगे। आप कह रही हैं कि कई चीजें ऐसी हैं इस Budget में जिस जो देश को उन्नति की तरफ ले जाएंगी। मनरेगा को आप लोगों ने कैरी फॉरवर्ड किया और उसको आप और और, और अपग्रेड कर रही हैं, तो कहीं ना कहीं ये आप जब मनरेगा की जब स्कीम चल जब कांग्रेस ने लॉन्च की थी तब आप लोगों ने उसका विरोध किया था, आज के समय में आप उसका फेवर क्यों?
नहीं, विरोध नहीं किया था। मनरेगा जिस तरीके से कांग्रेस ने रोजगार को डेवलप नहीं किया था और उसके और लोगों को मजदूर बनने के लिए प्रवृत्त किया था, इसके लिए इसके खिलाफ अभियान था, है ना। जो हमारे अच्छे पढ़े लिखे नौजवान थे वो मनरेगा के माध्यम से जाकर के वहां पर वो खेती किसान वो कर रहे थे, खोद खुदाई कर रहे थे और सड़कें बनाने का काम कर रहे थे। उन्हें मजदूर बना करके आपने प्रस्तुत कर दिया था लोगों के लिए जो
रोजगार रोजगार के लिए क्या है Budget में आपके?
जी, हमारे यहाँ तो बहुत सारे काम किए गए हैं। लगातार हम लोगों ने जो सबसे बड़ा काम किया है कि टूरिज्म को डेवलप करना, टूरिज्म के माध्यम से डेवलपमेंट होगा। इसी तरीके से सन 2022 तक के लिए पांच लाख युवकों को राजगिरी की एक ट्रेनिंग दी जाएगी। इस मतलब इस तरीके से जो कौशल विकास योजनाएं हैं और दूसरी स्किल india है, इसके माध्यम से मुद्रा के माध्यम से युवाओं को जोड़ करके युवाओं के डेवलपमेंट के लिए काम करना और उनके लिए रोजगार उपलब्ध कराना।
तो चलिए चेतना बताइए, आप तो समाज सेवी हैं, आप बताइए युवाओं के लिए कह रहे हैं कि लगातार हम लोगों ने जो Budget है हमारे लिए काफी काम है, तो क्या लगता है आपको कि किस तरीके की योजनाएं आप Budget में देख रही हैं?
बाकी बजटों में भी हम लोगों ने बहुत सी योजनाएं देखी हैं, फिर भी युवाओं को मरते हुए, सुसाइड करते हुए देखा है, तो इस Budget में क्या खास होगा वो भी हम लोग आगे देखेंगे। तीन साल की सरकार की उपलब्धियां अभी भी हम लोग के सामने नहीं हैं, तो आगे भी ऐसा कुछ नहीं होगा। जबकि आज सुबह ही गृहिणियों के लिए गैस महंगी कर दी गई है। जब गैस जैसी रोज की जरूरी चीज अगर महंगी कर दे रही है सरकार, उसे ये हमारे हित का ख्याल ही नहीं है, तो Budget में हमारे लिए कुछ है ही नहीं, तो फिर युवाओं के लिए कुछ भी नहीं है Budget में।
क्या लगता है हरनाम जी आपको कि किसानों का Budget किस तरीके से होना चाहिए था?
देखिए, मैं बताऊं, हम किसानों के लिए काम जरूर करते हैं, लेकिन पूरा देश जो भी, चाहे व्यापारी हो चाहे महिलाएं हों, जो भी है, जवान हो, सब हमारे घर परिवार के लोग हैं। Budget बनाते समय, Budget प्रस्तुत करते समय सबसे बड़ी देश की आबादी एग्रीकल्चर है। जब तक खेती का जो उत्पादन है उन किसानों का उसका भाव नहीं मिलेगा, उसकी बिक्री नहीं। आप इस बार देख लीजिए, आलू नोटबंदी के कारण किसानों ने पूरा फेंक दिया। टमाटर का आप देख लीजिए, टमाटर मैं आपको बताऊं दो रुपया किलो नहीं खरीदने वाला है। मटर की तुराई नहीं आ रही। हमारे प्रदेश अध्यक्ष सौ एकड़ के किसान हैं, उनके पास मटर थी, पूरा खेत जो है उसमें कटवा दिया, तीन रुपया किलो दो रुपया किलो उसकी तोड़ाई नहीं आ रही है। तो मतलब इसके लिए जब तक कोई ग्रामीण स्तर पर, पंचायत स्तर पर कोई चीज तैयार नहीं की जाएगी। देखो, मोदी जी ने भले ही वो कह रहे हो, भाजपा के लोग कह रहे हो, कोई उनका सपोर्ट कर रहा हो कि ने बहुत बढ़िया नोटबंदी बंद करके भ्रष्टाचार पे अंकुश लगाने का काम किया है, लेकिन अगर आपकी पूरी तैयारी नहीं थी, आप देखिए, मैं आपको बता दूं, आप लखनऊ से बाहर चले जाइए, लखीमपुर चले जाओ, सीतापुर चले जाओ, आज भी वहां बैंकों में लाइन लगी है। और मैं एक बात हकीकत बताऊं, मैं अभी महाराष्ट्र गया था, मैं अभी अहमदाबाद गया था। अहमदाबाद में जो गोभी का किसान है वहां बहुत गोभी और बंधा होता है। कपास की पूरी खेती, पूरे पूरे इलाके सूख गए हैं। लखीमपुर गया, लखीमपुर की मैं आपको बता दूं, वहां
केंद्र सरकार की नहीं, राज्य सरकार की परेशानी है, केंद्र सरकार की परेशानी नहीं, ये राज्य सरकार की समस्या है।
देखिए ऐसा है, मैं आपको बताऊं, इस
राज्य सरकार इतनी इतनी अकर्मण्य रही, राज्य सरकार ने इस हद तक हम प्रदेश में जो है स्थिति पैदा कर दी कि भ्रष्टाचार और लूटपाट से ही उसको मुक्ति नहीं मिली है। लगातार यही काम कर रहा है राज्य सरकार।
चलिए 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 चलिए
आपकी सरकार है, महाराष्ट्र में आपकी सरकार है, आप वहां देखिए किसानों के लिए क्या हो रहा है। उत्तर उत्तर प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर किसानों को आपको बिजली मुफ्त करना चाहिए, इस Budget में आना चाहिए, पानी कि, कि, किसानों को नहर में देना चाहिए और उनको बीज उनका फ्री करना चाहिए और जो खाद की समस्या है इसको दूर करना चाहिए, तब जाकर के किसान, आप किसान से बात करते हैं कि हम उनका टैक्स लेंगे, आप किसानों को सुविधा नहीं देंगे और किसानों से आप टैक्स मांगेंगे। आप टैक्स मांग करके किसानों को देखिए, देश स्तर पर हम इसका विरोध करेंगे और ये किसानों के पक्ष में हम सब खड़े होकर के इसका।
चलिए चलिए चलिए, कुछ बोल रहे हैं।
मैं आपको बताऊं, देखिए ऐसा है बहन जी जो बात कह रही हैं सब बात ठीक है। देखिए, सुनिए, मैं आपको बताऊं, इस देश में जब तक जब तक ग्रामीण स्तर को मजबूत नहीं किया जाएगा, हम हमें आप गांव में शिक्षा दे दो, चिकित्सा दे दो, सारी चीजें गांव में दे दो, वहां पर गोदाम बना दो, सारी व्यवस्थाएं कर दो। आप देखिए ट्रैफिक की क्या व्यवस्था है, पूरे हिंदुस्तान में आप चले जाओ जाम की व्यवस्था है। इसके लिए जब मोदी जी के पास तीन साल हो गए, कितने किसान प्रतिनिधियों से मिले हैं? जो देश का प्रधानमंत्री किसानों से मिल नहीं सकता, बात नहीं कर सकता है, और मिलते किनसे हैं? सेटिंग किसान। सरकारों के सारे सेटिंग किसान हैं। प्रदेश सरकार हो चाहे भारत सरकार हो, सबका नियत नहीं ठीक है। और जब तक नियत नहीं ठीक होगी, नीति नहीं बनेगी, तब तक इस देश के आम नागरिक को, हम किसानों की जरूर बात करते हैं, हम जवानों की बात करते हैं, हम व्यापारियों की बात करते हैं, हम सबकी बात करते हैं, लेकिन सुनने वाला कोई है नहीं। नीति बनाएंगे नहीं, उसको जमीन पे लाएंगे नहीं, उसकी तैयारी नहीं।
चलिए, नीति बनाएंगे नहीं, किसान मर रहा है, किसान परेशान है, परेशान होने के बाद
आलोक जी, मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगी। आप लोग ये कह रहे हैं कि गांव के विकास के लिए गांव के डेवलपमेंट को ही यहाँ पर तरजीह दी गई है, क्योंकि अगर गांव का विकास होगा तभी ही देश की आर्थिक व्यवस्था सही हो पाएगी। और हम
लेकिन आपने बताया नहीं ना कि किसान कैसे बढ़ेगा।
आप सुन लीजिए, ग्रामीण प्रधानमंत्री ग्रामीण योजना के माध्यम से सत्ताईस हजार करोड़ रुपए ग्रामीण सड़क योजना के
तो सुनिए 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 सुनिए, मेरी बात सुनिए। देखिए मोदी जी बहुत, मेरी बात सुनिए, मोदी जी बहुत शानदार आदमी है।
जितनी भी
भाई साहब सुन लीजिए।
जितनी भी योजनाएं
चलिए चलिए चलिए, एक एक बार आरएलडी आरएलडी आरएलडी।
सारी योजना भारतीय जनता पार्टी की धरातल पर है, वो कागजों पर है, धरातल पर आप कहीं भी नहीं है, शून्य है। और आप Budget इसलिए पहले
व्यापारी क्या कहेगा?
मैं ये कहना चाह रहा हूं, जैसे अभी BJP की प्रवक्ता माननीय बहन जी ने बताया है कि सूट बूट वाले पहन के मजदूरी करने में लगे थे, उनका मैं मनरेगा में विरोध कर रही थी, तो वो मेहनत अगर आम आदमी नहीं करेगा, चोरी करेगा। और जिस देश में, जिस देश में रेल के जनरल डिब्बे में भेड़ और बकरी की तरीके से इंसान भरे जाते हैं, उस देश में जनरल बोगी बढ़ाने की जरूरत है, ना कि बुलेट ट्रेन और मेट्रो चलाने की।
चलिए आम आदमी से बात करेंगे। आम आदमी,
मैं प्रमोद त्रिपाठी।
आप अपना बोलिए।
जी, धुंध साफ होगा और सब कुछ साफ साफ दिखेगा और भारतीय जनता पार्टी सौ का आंकड़ा नहीं पार करेगी, ये हम आम आदमी की तरफ से वचन दे रहे हैं।
चलिए ये ये
सर मैं ये कह रहा हूँ आपसे, एक सेकंड, मैं ये ये पूरे देखिए, एक सरकार उत्तर प्रदेश में पत्थरों की सरकार रही, ये केंद्र की सरकार टैक्सों की सरकार है। हम ये पूछना चाहते हैं, बहन जी हमारी बैठी है भाजपा की, ये बता दें, मोदी जी जो तीन साल में अस्सी करोड़ का सूट पहन चुके हैं, इसका टैक्स जमा किया या नहीं जमा किया? इसका टैक्स ये लोग ले रहे हैं नहीं ले रहे हैं?
चलिए चलिए पांडे जी आप बताइए।
देखिए, मैं मैं इस पूरे विभाग में मैं आपके मन से दो आग्रह करना चाहता हूं। पहला तो ये कि आरटीआई के जरिए हो, चाहे जो इन्होंने कितने गांव में तालाब खुदवाए, उसका एक आंकड़ा होगा इनके पास, उन गांवों का नाम होंगे, उन तालाबों के नाम होंगे, उसका फिजिकल आइडेंटिफिकेशन samachar plus अपने नेटवर्क के जरिए करके सच्चाई बता दे।
चलिए चलिए, आप, आपके, आपके आखिरी, आखिरी, आ, अंतिम टिप्पणी आपकी।
जी, आ, मेरा कहना है फिर से इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जाए। Budget
योजनाएं बनती रहती है, इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाते। सबसे बड़ी चीज है किसान मर रहे हैं।
मोदी जी की विरोध आप गलत कर रहे हैं। मोदी जी इतने शानदार व्यक्तित्व के आदमी, उन्होंने खड़े होकर कहा था कि आप मेरी राजनीतिक क्षमता पे शक कर रहे हैं, कांग्रेस लोग गड्ढा खुदवा रही है, आप मजदूर बना रहे हैं, और मोदी जी लोग मिस्त्री बना रहे हैं, राजमिस्त्री ट्रेनिंग दे रहे हैं। बताइए, तो कांग्रेस ने मजदूर बनाया था, मोदी, मोदी जी जो है मिस्त्री बना रहे हैं। और फिर आप
चलिए, आपका क्या कहना है? अंतिम टिप्पणी, इतने आरोप BJP पर लग रहे हैं, उन्होंने कह दिया सौ सीट नहीं पार करने देंगे।
ये सब, ये सब बेकार की बातें हैं। आप सबको मालूम है कि सपा सरकार जिस तरीके से काम कर रही है, लूट मार, भ्रष्टाचार, गुंडागर्दी और बलात्कार की सरकार को कभी अब दोबारा से इस उत्तर प्रदेश की सरकार स्वीकार करने वाली नहीं है। ये।
संदीप जी, आपकी सरकार को गुंडों सरकार।
देखिए, निष्कर्ष निकल आया। यहाँ पर हर वर्ग के लोग हैं, व्यापारी भी हैं, किसान के प्रतिनिधि भी हैं, अर्थशास्त्री भी हैं, और निचोड़ सब सामने है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार 100 वोट सीट भी नहीं जीतने जा रही, समाजवादी पार्टी कांग्रेस गठबंधन सरकार बनाने जा रही है।
चलिए आप बताइए, आपको क्या लगता है आम आदमी के नाते?
आम आदमी के नाते आ, सोच समझ करके वोट दीजिएगा और सरकार ने हम लोग को कुछ नहीं दिया है तो एक बार महिलाएं जरूर विचार करें।
चलिए, तो ये थे इस सबका जो एक व्यू था वो सामने आ चुका है और कहीं ना कहीं लोगों का एक ही चीज मानना है कि इंप्लीमेंटेशन जो है वो बहुत जरूरी है। योजनाएं बनाने से कोई, कोई फायदा नहीं है, बाहर की चीजों को देख कर आने से कोई फायदा नहीं है। हमें बुलेट ट्रेन नहीं चल सकती, पहले तो आप पटरी सही करिए, उसके बाद नई रेलों की बात करिए, और भी कई चीजें हैं जिसपे बड़े एक इंप्लीमेंटेशन की, की जरूरत है। किसानों को समझने की जरूरत है। किसान करीब साढ़े तीन से चार लाख किसानों ने आत्महत्या की, इस चीज को जानने की जरूरत है। सबसे बड़ी चीज जो है उनका दर्द जानने की जरूरत है। इन सारी चीजों के बाद जो इंडस्ट्रीज बंद हो चुकी है उनका दर्द जानने की।